तो वहीं भारत भी इस बार G20 की अध्यक्षता कर रहा है। देश भर में G20 से संबंधित बैठकों का आयोजन किया जा रहा है। पश्चिम बंगाल की राजधानी Kolkata में आज से 11 जनवरी तक G20 की बैठक आयोजित होगी, जिसमें बड़ी संख्या में विदेशी मेहमान शामिल होंगे। इन लोगों का Kolkata एयरपोर्ट पर शानदार स्वागत किया गया। मध्य प्रदेश के सिवनी से हैरान करने वाला एक वीडियो आया, उसमें वहां एक थाना प्रभारी की पत्नी उनके साथ वीडियो बनाती हुई दिखाई दी, जो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसमें एक दफ्तर में एक महिला अपने पति के साथ वीडियो बनाती हुई नजर आई।
अगर तुम्हारा बालम जिप्सी चलाता है तो वो कांस्टेबल है बहन, थानेदार नहीं।
इस घटना का जो वीडियो सामने आया उसमें वो महिला फिल्मी गाने पर रील बनाती हुई दिखाई दी, जबकि उसका पति कुर्सी पर बैठा नजर आया। वीडियो वायरल होने के बाद इसकी शिकायत पुलिस के आला अधिकारी से कर दी गई। पुलिस ने केस दर्ज कर लिया और मामले की जांच में जुट गई। तो उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड से लोगों की परेशानियां बढ़ गई हैं। मौसम विभाग के मुताबिक ठंड से अभी राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। मौसम को देखते हुए पूरे उत्तर भारत के कई राज्यों में अलर्ट जारी किया गया। कई जगह घने कोहरे की वजह से रेल और उड़ानें भी प्रभावित होने की आशंका है। दिल्ली सरकार ने सभी स्कूलों को 15 जनवरी तक बंद रखने के आदेश दिए। साथ ही पंजाब और हरियाणा में ठंड की वजह से रेड अलर्ट जारी किया गया, तो वहीं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया। और चार तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, दिल्ली, नोएडा, पुंछ और पठानकोट की तस्वीरें, जहां पर दिल्ली में 15 जनवरी तक स्कूल बंद रखने के आदेश जारी किए गए हैं। कई राज्यों में रेड अलर्ट जारी किया गया। उत्तर भारत में ठंड का रेड अलर्ट और मौसम विभाग की तरफ से ये कहा गया कि आने वाले दिनों में भी लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। असम के गुवाहाटी में मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा छात्रों के साथ एक कार्यक्रम में शामिल हुए। यहां उनका अलग अंदाज देखने को मिला। विशेष कार्यक्रम में सीएम खुद गाते और झूमते हुए दिखाई दिए। वहीं सीएम हिमंता बिस्वा शर्मा ने छात्रों के साथ बैठकर खाना भी खाया। एक्टर तुनिशा शर्मा की मौत मामले में आरोपी शीज़ान खान की जमानत अर्जी पर आज सुनवाई होगी। वसई कोर्ट में आज शीज़ान की जमानत पर सुनवाई होगी। शीज़ान खान पर तुनिशा के परिवार ने गंभीर आरोप लगाए हैं। उधर शीज़ान के परिवार ने सभी आरोपों को बेबुनियाद करार दिया। तो टीवी एक्टर तुनिशा की सुसाइड मिस्ट्री में तुनिशा की मां ने न्यूज़ 18 से बातचीत में बड़ा दावा किया। न्यूज़ 18 से बातचीत में तुनिशा की मां वनीता शर्मा ने शीज़ान पर कई गंभीर आरोप लगाए।
हमारे साथ इस वक्त वनीता शर्मा जी मौजूद हैं। मैम, हम समझ सकते हैं इस मुश्किल की घड़ी में आपके ऊपर जो बीत रहा होगा, लेकिन सबसे पहले आपका पक्ष जानना चाहेंगे।
मेरा पक्ष यही है कि शीज़ान को सज़ा मिलनी चाहिए और शीज़ान ज़िम्मेवार है, उसकी पूरी फैमिली इन्वॉल्व है इस केस में। और मैं बस यही।